साथियों, स्वागत है आप सभी एस्पिरेंट्स का इस Iconic Students पे। साथ ही आप सभी के लिए एक और भी बहुत बेहतर शिक्षक भर्ती एग्ज़ाम को लेकर हम आए हैं। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट आज का ये साथी आपका ये वीडियो होने वाला है। वीडियो पूरा देखिएगा। आपका यह चंडीगढ़ के द्वारा, साथ ही चंडीगढ़ राज्य के द्वारा यह Super Tet का वैकेंसी लॉन्च किया गया है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इस पे बात करने वाले हैं कि कौन-कौन इस वैकेंसी को भर सकते हैं, यह फॉर्म कब आने वाला है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा, सब कुछ बात करने वाले हैं, कैसे तैयारी करना है, सिलेबस क्या है, सारे चीज़ का बात हम करेंगे। बस क्लास को आप लोग पूरा देखिएगा। और सबसे इंपॉर्टेंट बात साथी कि जो साथी नए आए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि साथी शिक्षक भर्ती को लेकर सबसे पहले हमारे चैनल पर अपडेट किया जाता है। चाहे आप यूपी टेट के हो, बी टेट कर रहे हो, सी टेट कर रहे हो, एस टेट कर रहे हो, या फिर किसी भी राज्य के आप शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे हो, आपको यहाँ पे बेहतर से बेहतर चीज़ अवेलेबल करवाया जाता है और सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन दिया जाता है। तो चलिए साथी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यह Super Tet चंडीगढ़ के द्वारा यह वैकेंसी आ रहा है साथी, जो कि आपका यह फॉर्म कब से भराएगा, तो सबसे पहले यहाँ देखिए साथी, ओपनिंग डेट ऑफ एप्लीकेशन जो है यह कब से होगा, तो आपका 20/7/2023 अर्थात आपका जुलाई के महीने में ही स्टार्ट होने वाला है। 20 जुलाई से स्टार्ट होने वाला है। टाइमिंग जो है यह आपका 11 बजे पोर्टल लॉन्च कर दिया जाएगा। क्लोजिंग डेट हम अगर बात करें तो यह आपका 14/8/2023 है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग इसको देख सकते हैं। उसके बाद है आपका last date of deposit of fees, ये है आपका साथी कब, तो 17/8/2023, वो भी 2 बजे तक, ठीक है। 17 तारीख 17 अगस्त तक आप लास्ट क्या कर सकते हैं, इस फॉर्म के लिए फीस को कटवा सकते हैं। उसके बाद यह पोर्टल बंद हो जाएगा। अब हम चलिए साथी यहाँ पे बात करते हैं कि आपका यहाँ पे सीटों की संख्या कितनी है। तो यहाँ देखिएगा आपका जो सीटों की संख्या है यहाँ पे कितनी है। सबसे पहले तो हम बता दें कि जो आपका वैकेंसी है ये 1 टू 5 के लिए है, प्राइमरी टीचर के लिए, ये आप लोग जान लीजिए। यहाँ पे हम अगर जनरल की बात करें तो यहाँ पे जनरल के लिए आपका कितना है, तो आपका 149 है, ठीक है, जनरल की। ओबीसी की हम बात करें साथी तो ओबीसी के लिए आपका 56 है, एससी के लिए आपका 59 है, ईडब्ल्यूएस के लिए आपका 29 है। और कुल पदों की अगर हम बात करें, कुल पोस्ट की अगर हम बात करें तो ये आपका 293 है, ठीक है। इस प्रकार से आप लोग देख सकते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट बात कि ये पूरे ऑल ओवर इंडिया में ये वैकेंसी भरे जा सकते हैं, ठीक है। आप कहीं के भी हो, आप बिहार के हो, यूपी के हो, कहीं के भी हो, तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि सिर्फ यह चंडीगढ़ के बच्चे भरेंगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, सभी लोग भर सकते हैं। सब कुछ हम बात करने वाले हैं, आप लोग बस वीडियो को पूरा देखिए। अब चलिए आगे हम बात करते हैं। आपको तो सीट की संख्या हम बता दिए, यहाँ पे आप लोग ध्यान दीजिएगा।
अब यहाँ पे ध्यान देना है साथी, आपका जो यहाँ पे आपका जो वेतनान होंगे यह कितना होगा, तिरानवे सौ से आपका लेकर साथी क्या होंगे, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये कि इस प्रकार से होगा। लगभग हम बात करें अगर ओवरऑल तो ये आपका पचपन हज़ार से लगभग साथ ही साठ हज़ार तक आपका वेतन शुरुआत में बनने वाला है, जो कि बहुत ही बेहतरीन आपका ये जॉब है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो इस प्रकार से आप लोग देख सकते हैं। उसके बाद हम बात करें आगे तो यहाँ पे आप लोग अब देखिए ये जो आपके लिए एलिजिबिलिटी है ये क्या चाहिए, तो सबसे पहले जो है आपका क्या चाहिए, तो यह आपका ग्रेजुएशन और आपका क्या चाहिए तो रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से, किसी भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी जो मान्यता प्राप्त हो, जो कि यूजीसी के द्वारा मान्यता प्राप्त हो, उस यूनिवर्सिटी से आप क्या कर सकते हैं, तो ग्रेजुएशन आपका होना चाहिए। साथ में दो वर्षों का आपका डीएलएड होना चाहिए, दो वर्षों के लिए आपका डीएलएड होना चाहिए। अगर डीएलएड नहीं है तो साथ ही वैसे कैंडिडेट जो डीएलएड नहीं बीएड किए हुए हैं तो बीएड के साथ साथ उनको क्या होना चाहिए, तो ग्रेजुएशन वह भी 50 मार्क्स के साथ पास होना चाहिए, ठीक है। तो ये जिनके पास होगा वही इस फॉर्म को भर सकते हैं। और साथ में जो एलिजिबिलिटी टेस्ट होता है सभी को पता होगा, सीटेट, वो क्वालिफाई होना चाहिए, ठीक है। तो इस प्रकार से आप भर सकते हैं इस फॉर्म को, नहीं तो नहीं भर पाएंगे। चलिए आगे हम बात करते हैं, तो आगे यहाँ पे आप लोग देखिएगा, नेक्स्ट हम बात करें तो यहाँ पे उसके बाद जब आपका सिलेक्शन प्रोसेस हो जाएगा, सब कुछ हो जाएगा, तो ये तो सभी जगह होता है, अब बताने का ज़रूरत नहीं है कि आपको सिक्स मंथ क्या होगा तो ब्रिज कोर्स करना पड़ेगा। जब आपका पूरा सिलेक्शन हो जाएगा उसके बाद आपका सिक्स मंथ क्या करना होगा तो ब्रिज कोर्स करना होगा, जो कि हर स्टेट में होता है, इसमें कोई नई बात नहीं है। चलिए उसके बाद हम अगर बात करें तो आपका यहाँ पे क्या-क्या पूछा जाएगा, कितने पासिंग मार्क्स होंगे, ये सब पे हम बात करते हैं। सबसे पहले साथ ही यहाँ पे आपका डेढ़ सौ मार्क्स का क्या होगा, डेढ़ सौ मार्क्स का आपका एग्जाम होने वाला है। यहाँ पे आप देख सकते हैं टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन कितने होंगे तो आपका एक सौ पचास होगा। मार्क्स कितने होंगे तो ये भी पचास, मतलब एक क्वेश्चन एक मार्क्स का होगा, ठीक है। टाइमिंग आपका दो घंटा तीस मिनट, अढ़ाई अढ़ाई घंटा का टाइमिंग मिलेगा। कुल अगर हम बात करें साथ ही यहाँ पे तो आपसे दस कितने हैं, दस ग्यारह आपका यहाँ पे क्या होगा तो सब्जेक्ट होगा, जिसमें आपका सबसे पहले जब जनरल अवेयरनेस होगा, रीजनिंग एबिलिटी होगा, अर्थमेटिक एंड न्यूमेरिकल एलिजिबिलिटी होगा, टीचिंग एप्टीट्यूड होगा, इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी होगा, test of English language and comprehension होगा, test of Punjabi language comprehension होगा, test of Hindi language comprehension होगा, मैथमेटिक्स होगा, सोशल साइंस होगा और जनरल साइंस होगा। कितने कितने ये सब क्वेश्चन होंगे देखिए डिटेल में हम बता रहे हैं। जनरल अवेयरनेस का आपका पंद्रह क्वेश्चन होगा, मैथ की अगर हम बात करें तो यह आपका पंद्रह क्वेश्चन होगा, साथ ही जनरल साइंस आपका पंद्रह होंगे, जनरल सोशल साइंस आपके पंद्रह होंगे। इस प्रकार से आप लोग सारी चीज़ को देख लीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इस प्रकार से आपको देखना है तभी आपको पता चलेगा कि आप किस तरह से तैयारी करते हैं। उसके बाद हम बात करें तो यहाँ ध्यान दीजिएगा, सब कुछ हम इसी चैनल पर तैयारी भी करवाएंगे, आप लोग बेफिक्र रहिएगा। ऑलरेडी हम बिहार शिक्षक भर्ती के लिए आपका बहुत ही अच्छे ढंग से तैयारी करवा रहे हैं, आप लोग एक बार चैनल को विजिट कर सकते हैं, playlist में आप लोग जाकर देख सकते हैं।
आगे हम बात करें साथी तो आगे यहाँ पे देखिए आपका जो क्वेश्चन का लेवल होगा वो कहाँ से होगा, तो स्टैंडर्ड लेवल का होगा, ठीक है। क्या होगा, टेंथ लेवल का होगा साथी, इतना याद रखिएगा। और आपके पासिंग के लिए आपका फोर्टी परसेंट मार्क्स चाहिए, लेकिन याद रखिएगा कंपटीशन काफ़ी हाई होगा, वो इसलिए क्योंकि ये पूरे भारत के लिए है, ठीक है। ऑल ओवर इंडिया के स्टूडेंट यहाँ पे फॉर्म को भरेंगे, इसलिए यहाँ पे 40 परसेंट में आप लोग चक्कर में नहीं रहिए तो ज़्यादा बेहतर होगा। कम से कम आपको 60 टू 70 परसेंट लाना होगा, तभी आपका यहाँ पे सिलेक्शन हो पाएगा, नहीं तो फिर दिक्कत हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद अगर हम निगेटिव मार्किंग की बात करें तो निगेटिव मार्किंग साथी यहाँ पे है कितना है, तो जीरो पॉइंट टू फाइव, ठीक है। जीरो पॉइंट टू फाइव आपका निगेटिव मार्किंग होगा। इस प्रकार से आप लोग यहाँ पे देख लीजिएगा। चलिए आगे हम बात करें तो आपका जो एग्ज़ाम होगा साथ ही क्वेश्चन होगा वो बाइलिंगुअल होगा, हिंदी और इंग्लिश दोनों होंगे, तो इस प्रकार से यह भी आप लोग ध्यान दीजिएगा। उसके बाद हम अगर बात करें आगे तो ध्यान दीजिएगा, तो इस तरह से हम आपको सिलेक्शन प्रोसेस बता दिए हैं। यहाँ पे जो साथी आपका वैकेंसी होगा, वैकेंसी कितने हैं, 293 है। तो 293 के उसके बाद आपका जो वैके फॉर्म भरे जाएंगे उसका आपका 1.5 टाइम्स जो स्टूडेंट्स होंगे साथ ही इसका चयन किया जाएगा, इनका चयन करके इनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किया जाएगा। इसमें भी काफ़ी स्टूडेंट का सफाया होता है, काफ़ी स्टूडेंट का डॉक्यूमेंट को लेकर यहाँ पे भी कहीं ना कहीं वो कंपटीशन से बाहर निकलते हैं। और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो लास्ट स्टेप होगा वो आपका यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या होगा, तो eligible condition and ICT skill training certificate, ये जब आपका सर्टिफाइड हो गए तभी आपका सिलेक्शन होगा। अब आईसीटी से क्या होगा, तो यहाँ पे आईसीटी मतलब एक आपका सामान्य रूप से कंप्यूटर स्किल्स देखेंगे और आपका डॉक्यूमेंट जितना है वो डॉक्यूमेंट आपका वेरीफाई होगा, डॉक्यूमेंट सब होना चाहिए, आपका सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है। कोई दिक्कत यहाँ नहीं है, ज़्यादा उतना टफ नहीं है, आपके पास सभी के पास होगा। जो भी आपका बीएड किए होंगे, डीएलएड किए होंगे, उसके बाद आपका क्वालिफाइंग में अगर बात की जाए तो Pstet किए होंगे, यूपी टेट किए होंगे, सी टेट किए होंगे, बी टेट किए होंगे, सभी के पास लगभग होगा ही डॉक्यूमेंट। अगर नहीं होगा तो आप भरेंगे ही नहीं। पहले ही यहाँ पे बता दिया गया है कि जो डॉक्यूमेंट है वो आपके फॉर्म भरने के समय होना चाहिए, नहीं तो आप फॉर्म को नहीं भरिएगा, ठीक है, आपका रद्द कर दिया जाएगा। चलिए आगे अगर हम बात करें तो यहाँ पे आप लोग एज लिमिट को देख सकते हैं। एज लिमिट क्या है, तो आपका एज लिमिट है साथी 21 से सैंतीस वर्ष, जो कि गणना कब से की जाएगी, तो यह आपका 1 जनवरी आपका क्या है साथी, 1 जनवरी से 2023 से किया जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से आप लोग यहाँ अपना अपना कैटेगरी के अनुसार यहाँ पे देख लीजिएगा। चलिए आगे हम बात करें तो आगे आपका कुछ खास इतना नहीं है, सब कुछ हम बता दिए हैं। ये आपका फॉर्म का जो फॉर्म फिलअप करने का जो डेट है हम ऊपर में ही बता दिए हैं कि ये आपका 20/7/2023 से आने वाला है, 20 जुलाई अर्थात जो कि 11 बजे यह आपका जारी कर दिया जाएगा और यह लास्ट आपका 14/8/2023 तक फॉर्म भराएंगे, ठीक है। कहाँ पे आप फॉर्म भरेंगे तो आप लोग यहाँ पे वेबसाइट को देख लीजिएगा, इसी वेबसाइट पे आप लोग फॉर्म को फिलअप कर पाएंगे।
लास्ट दो आपका फीस डिपॉजिट का डेट है, ये आपका सत्रह आठ दो हज़ार तेईस है, जो कि दोपहर दो बजे तक यह पोर्टल खुला हुआ रहेगा। ठीक है, चलिए आगे हम बात करें तो अपना कैटेगरी के अनुसार आप लोग यहाँ पे फीस को देख लीजिएगा, किसका किसका कैटेगरी में क्या क्या फीस है। सबसे पहले तो बता देते हैं आप सभी को कि जो चंडीगढ़ के स्टूडेंट हैं उन्हीं के लिए कैटेगरी का उनका लाभ मिलेगा। अगर बात की जाए रिजर्वेशन का तो उनको वहाँ के ही बच्चे को लाभ मिलेगा। अगर मान कर चलिए कोई यूपी के स्टूडेंट हैं, कोई बिहार के स्टूडेंट हैं, कोई झारखंड के स्टूडेंट हैं, तो उनको जनरल में फाइट करना पड़ेगा। ये बात आपको ध्यान दीजिएगा, तभी आप फॉर्म को भरिएगा। चलिए आगे हम अगर बात करें तो आगे कुछ खास नहीं है, आगे बस इतना ही है। आप लोग यहाँ पे देख लीजिए, यही चीज़ दिया गया है, तो ये तो आपको हम बता दिए हैं सब कुछ। और यहाँ पे एक इम्पोर्टेंट चीज़ है साथ ही, पच्चीस आठ दो हज़ार तेईस यह आपका क्लियर किया जाएगा, किसके द्वारा, आयोग के द्वारा क्लियर कर दिया जाएगा कि कितने बच्चे फॉर्म भरे हैं, फॉर्म कितना भराया है, एक लाख, दो लाख, पाँच लाख, कितना फॉर्म भराया है। यह पूर्ण रूप से आपका कब क्लियर किया जाएगा, तो पच्चीस आठ दो हज़ार तेईस को क्लियर किया जाएगा। जैसे मैं मानकर चलिए आपका फॉर्म भर रहे हैं, बीस तारीख से आपका फॉर्म भराएगा, चौदह तारीख तक फॉर्म भराएगा। तो फॉर्म भरते समय कितने ऐसे स्टूडेंट होंगे जो कि फॉर्म तो भर देंगे, लेकिन उनका किसी न किसी कारण से उनका फॉर्म फिलअप नहीं होगा, उनको आयोग के द्वारा एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। तो पूर्ण रूप से यह कैंडिडेट जो कि क्या हो गए, कन्फर्मेशन उनको नहीं मिलेगा, वो आपको डाटा मिल जाएगा कब, तो पच्चीस आठ दो हज़ार तेईस तक आपको मिल जाएगा। तो आपको पता चल जाएगा कि फॉर्म कितने गिरे हैं, कितने फॉर्म आए हैं, क्या कंपटीशन होने वाला है, ये सभी चीज़। ठीक है, इतना ही कुछ था, कुछ खास नहीं है यहाँ पे आपका। तो ये था। और आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप लोग फॉर्म को भरिएगा, कोई समस्या हो तो आप लोग हमसे कमेंट के माध्यम से या फिर टेलीग्राम पे पूछ लीजिएगा, हम वहाँ पे आपको जवाब देंगे। सबसे इंपॉर्टेंट बात साथी, यहाँ पे हम फिर से बोल रहे हैं, इस चैनल पे आपको बी टेट हो, एस टेट हो, यूपी टेट हो, कोई भी हो, सी टेट हो, या फिर किसी भी राज्य के आप शिक्षक एग्जाम दे रहे हो, तो आप इस चैनल को बिल्कुल सब्सक्राइब कर लीजिए, आप सही जगह हैं। यहाँ पे आपको सब कुछ मिलने वाला है, स्पेशलिस्ट फॉर शिक्षक के लिए यहाँ पे सब कुछ तैयारी करवाई जाती है। तो आप लोग प्लीज़ यहाँ पे चैनल पर रहिए और सब कुछ तैयारी यहाँ पे होगा आपके लिए। यह भी चंडीगढ़ का हम जल्द से जल्द क्लास लेकर आने वाले हैं, बस आप लोग कमेंट कीजिए कि क्या ये लाना चाहिए या नहीं। तो ठीक है, आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।